Do you know ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, do you know?
एक ऐसे सिंगर जिनके गानों का पंजाब से लेकर इंग्लैंड अमेरिका तक हर जगह जबरदस्त क्रेज है,
High end ਗੱਡੀਆਂ ਡੇਢ ਸੌ ਤੇ ਛੱਡੀਆਂ, ਜੱਟ ਨੇ ਵੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਹੈ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਗੱਡੀਆਂ।
जिन्होंने गाने के साथ ही अपनी सेंसिबल एक्टिंग से पंजाबी बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा दिया, तो वहीं हिंदी सिनेमा में भी इनके लाखों दीवाने हैं।
सर एक बात बताइए। पूछो। खाकी तो is in control, A khadi control में आएगी?
जिनके स्टेज परफॉर्मेंस की डिमांड भारत से लेकर coachella तक रही और जो आज के समय में भारत के सबसे फेमस परफॉर्मर्स में से एक हैं।
कम से कम बीस मिनट और। सर आप बोले तीस मिनट और।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि अपना स्टारडम बरकरार रखने के लिए इन पर खुद के शादीशुदा होने और एक बच्चे के पिता होने की खबरों को पूरी दुनिया से छुपा कर रखने के आरोप लगे।
हेलो भाभी जी, काम पे जा रहे हो? Have a good day या क्रैक जैक। <laughs> मतलब तो बिस्कुट खाने से है।
क्या आप मानेंगे कि coachella में परफॉर्म करने वाले इस पहले पंजाबी सिंगर पर देश के झंडे का अपमान करने का इल्ज़ाम लगा?
ਕਿੰਨੀਆਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਦਿਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਫੁੱਲਾਂ ਉੱਤੇ ਰੁੱਤ ਹੈ ਬਹਾਰਾਂ ਵਾਲੀ, ਪਤਝੜ।
और क्या आप यकीन करेंगे कि पंद्रह साल की लड़कियों को टारगेट कर बनाए गए इनके गाने से ऐसा बवाल मचा कि इन्हें अपना म्यूजिकल करियर खत्म होता नजर आने लगा?
ਨੀ ਤੂੰ ਖਿੱਚੀ ਜਾਵੇਂ ਪੈਗ ਗੱਟਾ ਗੱਟ ਸੋਹਣੀਏ, ਤੂੰ ਅਜੇ ਪੰਦਰਾਂ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ।
तो कौन है ये सिंगर जिन्हें गायकी के शौक की वजह से बचपन में ही माँ बाप से अलग रहना पड़ा और कैसे गुरुद्वारे में गाने वाले इस लड़के ने पंजाब का नाम पूरी दुनिया में रोशन कर दिया, और आखिर क्यों इतनी टैलेंटेड होने के बावजूद इनकी जिंदगी गंभीर आरोपों और विवादों का शिकार हो गई? बताएंगे इनकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ के तमाम अनसुने किस्से। आप बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं इंडी पॉप की जान और पंजाब की शान रॉक स्टार सिंगर और एक्टर diljit dosanjh की।
ਦਿਲ ਤੇਰਾ ਕਾਲਾ ਮੁੰਡਿਆ, ਭਾਵੇਂ ਚੰਨ ਤੋਂ ਸੁਨੱਖਾ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ, ਵੇ ਦਿਲ ਤੇਰਾ।
दिलजीत एक ऐसे कलाकार हैं जिन्होंने सिंगिंग से लेकर एक्टिंग तक सब कुछ करके धमाल मचाया है। इनकी जड़ें तो पंजाब की हैं, लेकिन इनका नाम पूरे देश में छाया हुआ है। तो चलिए दिलजीत की इस एक्साइटिंग जर्नी की शुरुआत इनके बचपन से करते हैं। दिलजीत का जन्म छह जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को पंजाब के जालंधर में दोसांझ कला गांव में हुआ। पिता बलबीर सिंह दोसांझ पंजाब रोडवेज में बस ड्राइवर थे और इनकी मां सुखविंदर कौर गृहिणी थी। दिलजीत को बचपन से ही सिंगिंग का शौक था, लेकिन शुरुआती दिनों में ये बात किसी से बता नहीं पाते थे क्योंकि इनके पिता को इनका गाना पसंद नहीं था। इनके पिता चाहते थे कि दिलजीत अपना मन पढ़ाई लिखाई में लगाएं और इसी उद्देश्य से इनके पिता ने इन्हें अपने भाई के पास लुधियाना भेज दिया, जहां श्री हरकृष्ण साहिब पब्लिक स्कूल में इनका दाखिला करा दिया गया। हालांकि स्कूल में रहते हुए दिलजीत ने स्थानीय गुरुद्वारों में गाना शुरू कर दिया और कॉलेज तक ये थिएटरों में भी गाने लगे। इसके बाद दिलजीत ने शादी और समारोहों में भी गाना शुरू कर दिया। आवाज अच्छी होने की वजह से इनकी लोकप्रियता बढ़ती गई और साल दो हज़ार में दिलजीत ने अपना एल्बम रिलीज करने के लिए लुधियाना के सिंगर और कंपोजर बलबीर बोपाराय से मुलाकात की। बलबीर ने बताया कि तब दिलजीत सोलह साल के थे, इनकी दाढ़ी भी नहीं निकली थी, लेकिन लय अच्छा था और पगड़ी अच्छी बांधते थे। बलबीर के जरिए दिलजीत की मुलाकात T Series owned company Fine Tone Cassettes के राजेंद्र सिंह से हुई, जिनके कहने पर दिलजीत का नाम दलजीत सिंह से बदलकर diljit dosanjh रख दिया गया। और साल दो हज़ार तीन में इसी रिकॉर्ड के जरिए इनका पहला एल्बम इश्क दा उड़ा अदा रिलीज किया गया।
ਆਕੀ ਤੈਨੂੰ ਚੜੀ ਜਵਾਨੀ ਹੋਈ ਫਿਰਦੀ ਅੱਜ ਦੀਵਾਨੀ, ਸਾਲ ਸੋਣ ਮੇ ਮਾਰ ਨਾ ਬੈਠੀ ਆਪਣੇ
इसके बाद साल दो हज़ार चार में फाइन टोन कैसेट्स ने इनका अगला एल्बम दिल रिलीज किया। हालांकि पंजाबी गायकी में इन्हें असली पहचान साल दो हज़ार पाँच में आए इनके तीसरे एल्बम स्माइल से मिली, जिसे एक बार फिर फाइन टोन कैसेट्स ने ही रिलीज किया था।
ਆਗੇ ਪੱਗਾਂ ਪੋਚਮੀਆਂ ਵਾਲੇ।
इसके बाद अगले पाँच साल तक दिलजीत सालाना एक एल्बम रिलीज करने लगे। फिर साल दो हज़ार नौ में हनी सिंह के साथ इनका लॉस एंजल्स गाना हिट रहा, तो साल दो हज़ार दस में इनके एल्बम में एक्टर जिमी शेरगिल भी नजर आए।
ਤੈਨੂੰ ਗੱਡੀ 'ਚ ਬਿਠਾ ਕੇ ਲੈ ਜਾਵਾਂ ਨੀ ਮੈਂ ਲੈ ਨੂੰ, ਤੈਨੂੰ ਸੁਰਗਾਂ ਦੀ ਸੈਰ ਕਰਾਂ। ਅੱਜ ਸਪੀਕਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਵੱਜਦਾ, ਯਾਰਾਂ ਬੇਲੀਆਂ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸੱਜਦਾ।
दिलजीत ने पंजाबी गायकी में सफलता हासिल करने के बाद फिल्मों का रुख किया और साल दो हज़ार ग्यारह में इन्हें गुड्डू धनोआ की Punjabi directional debut film the lion of Punjab से पंजाबी फिल्मों में डेब्यू करने का मौका मिला।
ਲੱਕ ਅਠਾਈ ਕੁੜੀ ਦਾ, ਸਤਾਵਨ ਵੇਟ ਕੁੜੀ ਦਾ, ਕੁੜੀ ਦਾ, ਕੁੜੀ ਦਾ ਸੰਤਾਲੀ।
फिल्म तो फ्लॉप रही, लेकिन इस फिल्म में दिलजीत और हनी सिंह का ये गाना भारत से लेकर अमेरिका के म्यूजिकल चार्ट्स में टॉप करने लगा। साथ ही दिलजीत को पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री में स्थापित कर गया।
ਬੁਲਾਵੇ ਮੈਨੂੰ ਸੀਨੇ ਲਾਵੇ, ਕਦੇ ਕੋਲ ਬੁਲਾਵੇ ਸੀਨੇ ਲਾਵੇ, ਕਰਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਵੇਟ।
साल दो हज़ार ग्यारह में ही ये फिल्म जिन्हें मेरा दिल लुटिया में गिप्पी ग्रेवाल और नीरू बाजवा के साथ नजर आए और फिल्म ने पंजाबी बॉक्स ऑफिस पर अच्छा कलेक्शन किया।
ਮੰਨਿਆ ਕਿ ਮੂੜੀ ਹੈਗੇ ਜਵੈੜ ਫੁਕਰੇ ਦਾ, ਪਰ ਦਿਲ ਲੈਣ ਵਾਲੀ ਕੋਈ।
इसके बाद दिलजीत ने साल दो हज़ार बारह में फिल्म तेरे नाल लव हो गया से बॉलीवुड में प्लेबैक सिंगर के तौर पर अपनी शुरुआत की।
हो पंजाब या हो परदेस में, जीता है जट सारी रेस में, बीतता है पर दो ही।
इसी साल दिलजीत ने नीरू बाजवा के opposite Punjabi film Jatt and Juliet में मुख्य भूमिका निभाई। फिल्म की सफलता ने पंजाब से कनाडा तक के बॉक्स ऑफिस पर सफलता के झंडे गाड़ दिए और दिलजीत ने बेस्ट एक्टर का P T C Punjabi film award भी अपने नाम कर लिया।
ਰਹਿਣ ਦੇ ਮਰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਹ ਲੈਣ ਦੇ।
साल दो हज़ार तेरह में दिलजीत का music video proper Patola Vevo पर रिलीज किया गया, जिससे ये वीवो पर रिलीज होने वाले पहले पंजाबी गायक बन गए। बादशाह के लिखे इस गाने में दिलजीत की आवाज को लोगों ने खूब पसंद किया।
ਪਟੋਲਾ ਨਖਰਾ swag, सूट पटियाला शाही चुन्नी तेरी ब्लैक हो।
फिर साल दो हज़ार चौदह में इनका इंडी पॉप गाना सूरमा और दो हज़ार पंद्रह में फिल्म सिंह is bling में इनका गाया तुंग तुंग गाना भी खूब पॉपुलर हुआ।
टुंग टुंग बाज टुंग टुंग बाज टंग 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 टुंग टुंग बाज टुंग टुंग।
साल दो हज़ार पंद्रह में ही दिलजीत का पांच तारा गाना भी हर तरफ बजता सुनाई देता रहा।
पंज तारा ठेके उत्ते बह के तारिया मैं तेरा सारा गुस्सा, पंज तारा ठेके उत्ते बह के तारिया मैं।
इसके बाद दिलजीत साल दो हज़ार सोलह में उड़ता पंजाब फिल्म में अपनी भूमिका के कारण भी खूब चर्चा में रहे। इस फिल्म में इन्होंने करीना कपूर और शाहिद कपूर जैसे बड़े स्टार्स के साथ काम किया और इस फिल्म में भी इनके अभिनय को लोगों ने पसंद किया।
मैडम ये वर्दी देखी है आपने मेरी, कितने स्टार है इस पे? One star. क्या होता है वन स्टार? डी आई जी होता है? नहीं, कमिश्नर होता है। और टुच्चा सा ए एस आई हूं मैं।
फिल्म में पंजाब में हो रहे ड्रग्स और मादक पदार्थों के सेवन जैसे सेंसिटिव टॉपिक्स को दिखाया गया था और इसी वजह से फिल्म जब सेंसर बोर्ड पहुंची तो उन्होंने ये कह दिया कि इससे पंजाब की छवि खराब होगी और इसे पास नहीं किया गया। हालांकि फिर एक सीन काट कर बॉम्बे हाई कोर्ट ने फिल्म रिलीज की मंजूरी दे दी। इस फिल्म में दिलजीत का गाया एक गाना भी लोगों की जुबान पर चढ़ गया।
कुड़ी जीदा नाम मोहब्बत।
इसी साल जतिंदर शाह और बी प्राक के साथ दो इंडी पॉप गानों ने भी दिलजीत को खूब लोकप्रियता दिलाई।
दिल तेरा काला मुंडिया, भावें चन्न तो सुनखा तेरा मुंह, वे दिल तेरा। Do you know मैं सुत्ता नहीं उस दिन दा, do you know।
साल दो हज़ार सत्रह में दिलजीत ने अनुष्का शर्मा और सूरज शर्मा के साथ फिल्लौरी फिल्म की, जिसमें ये एक गायक ही बने थे।
दम दम उड़ती है दुआ, सौ पंख लगा तेरे नाम के, मेरा दिल।
फिर साल दो हज़ार अठारह में इन्होंने सूरमा फिल्म में भारतीय हॉकी टीम के पूर्व कप्तान संदीप सिंह का किरदार निभाया, जिसे लोगों ने खूब पसंद किया।
लगियां इश्क दी बाजियां।
इसी साल इनके एल्बम कॉन्फिडेंशियल के गानों ने भी खूब धमाल मचाया।
ਕੰਮ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਬੱਲੀਏ, ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਰਦੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਗੱਲਾਂ ਵੱਡੀਆਂ।
साल दो हज़ार उन्नीस में इन्हें अक्षय कुमार, करीना कपूर और कियारा आडवाणी के साथ फिल्म गुड न्यूज़ में काम करने का मौका मिला।
ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਸਿੱਧ ਤੇ ਅੜਾ, ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਪੜਾ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰ ਲੈ ਜ਼ਰਾ।
ये एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म रही जिसमें दिलजीत की कॉमिक टाइमिंग को लोगों ने खूब पसंद किया।
चाहे बेटा भी हो गया ना, फ्रॉक फ्रूक पवा के अपने शौक पूरे कर लियो। <laughs> वैसे हमें कोई फर्क नहीं है लड़का लड़की में मैडम जी, बस अपना होना चाहिए। <laughs>
साल दो हज़ार बीस में इन्होंने एक और कॉमेडी फिल्म सूरज पर मंगल भारी में मनोज बाजपेयी और फातिमा सना शेख के साथ काम किया। हालांकि ये फिल्म फ्लॉप हो गई,
आपका नंबर मिल जाता तो कॉल करने में आसानी होती। वो आजकल कबूतर डाकिया नहीं ना रहे।
लेकिन इसी साल इन्होंने अपने एल्बम गोट से ऐसा धमाल मचाया कि हर उम्र के लोग दिलजीत के दीवाने हो गए।
पैसे पूसे बारे बिल्लो सोचे दुनिया, जट पैदा होया बस छाउण वास्ते। पैसे पूसे ਦੇਖ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਖਾਨ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬਹਿੰਦਾ ਸਰਦਾਰ ਗੋਰੀਏ, ਗੱਭਰੂ ਤਾਂ ਵੈਰੀ।
इसके बाद साल दो हज़ार इक्कीस में आए इनके एल्बम मून चाइल्ड एरा का गाना लवर भी सुनने वालों की जुबान पर चढ़ गया।
ਤੇਰਾ ਨੀ ਮੈਂ, ਤੇਰਾ ਨੀ ਮੈਂ ਲਵਰ, ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਡੰਗਿਆ ਹੋਣਾ ਨੀ ਮੈਂ, ਹੋਣਾ ਨੀ ਮੈਂ ਰਿਕਵਰ।
साल दो हज़ार बाईस में ये उन्नीस सौ चौरासी दंगों पर बनी फिल्म जोगी में नजर आए, जिसे नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया गया।
ओ नौ बज गए, कितना लेट हो गया पापा जी। दीदी मेरा पराठे दे दे।
शाम को आते हुए ना प्रभ के लिए एक बड़ा सारा गिफ्ट लेके आना।
प्रभ से भी बड़ा।
इसके बाद साल दो हज़ार चौबीस में ये एकता कपूर की कॉमेडी फिल्म क्रू में सपोर्टिंग किरदार में नजर आए।
मेरी खुद से बड़ी दूरी, बस तेरी है जी हजूरी, जमाना क्या ही सम।
वहीं हाल की बात करें तो इनकी latest release film Amar Singh Chamkila की वजह से दिलजीत लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं। इम्तियाज अली के निर्देशन में बनी ये फिल्म म्यूजिशियन अमर सिंह चमकीला के जीवन पर आधारित है और इसे नेटफ्लिक्स पर ही रिलीज किया गया है। इस फिल्म में दिलजीत के अभिनय की क्रिटिक्स ने खूब सराहना की।
जराबे बनाता हूँ कारखाने में, जबकि दिन रात मेरे दिमाग में संगीत चल रहा होता है और मैं जराबे बना रहा होता हूँ।
तू है कौन है?
आज कुछ नहीं हूँ जी।
पर कल हो जाएगा।
हाँ।
हिंदी फिल्मों से ज्यादा दिलजीत पंजाबी फिल्मों में नजर आए और इनकी Jatt and Juliet two, Punjab nineteen eighty four, Sajjan Singh Rangroot और हौसला रख जैसी फिल्में सभी रिकॉर्ड तोड़ते हुए सबसे ज्यादा कमाई करने वाली पंजाबी फिल्में साबित हुईं। वहीं अपने बॉलीवुड करियर को लेकर दिलजीत कहते हैं कि इन्हें कहा गया था कि एक पग बांधने वाला बॉलीवुड में हीरो नहीं बन सकता। इस बारे में बात करते हुए एक इंटरव्यू में दिलजीत ने बताया, उन्होंने मुझसे कहा था कि पग वालों को बॉलीवुड में हीरो का रोल नहीं मिल पाएगा। मैंने सोचा अगर ऐसा है तो कोई बात नहीं, मैं फिल्म नहीं करूंगा। लेकिन फिर खुद मेरे पास फिल्म का ऑफर आ गया। मैं एक रोल के लिए अपने आप को नहीं बदलूंगा। काम मिले ना मिले, फिल्मों के लिए पगड़ी पहनना नहीं छोड़ सकता। दिलजीत को ऑडिशन देना पसंद नहीं है। ये खुद को कम घुलने मिलने वाला व्यक्ति मानते हैं, जो बॉलीवुड पार्टियों में शामिल होने से भी बचता है। हालांकि दिलजीत इन सभी बातों को अपनी कमजोरी मानते हैं, लेकिन ये खुद को बदलना भी नहीं चाहते। इन्होंने खुद एक इंटरव्यू में बताया कि अंग्रेजी भाषा इनके लिए दूर की कौड़ी है, जिसे सीखने की कोशिश भी ये कर चुके हैं, लेकिन सफल नहीं हो पाए। हालांकि भाषा का असर इनके करियर पर कुछ खास नहीं पड़ा। इन्होंने पंजाबी और हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में जो सफलता हासिल की है उसका कोई मुकाबला नहीं है। हालांकि सौम्य और शांत दिखने वाले दिलजीत का करियर भी विवादों से अछूता नहीं रहा। कभी इनके घर इनकम टैक्स रेड पड़ी, कभी घर के बाहर विरोध प्रदर्शन हुए, कभी खालिस्तानी एजेंडे को बढ़ावा देने के आरोप लगे, तो कभी बायकॉट करने की मांग उठी। इसके अलावा अपने परिवार की सही जानकारी साझा नहीं करने के आरोप भी इन पर लगते रहे। हिंदुस्तान टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक साल दो हज़ार बारह में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की स्निफर डॉग स्क्वाड ने diljit dosanjh, मिस पूजा और जीपी ग्रेवाल के घर रेड किया। रिपोर्ट की माने तो इन सिंगर्स पर शक था कि ये धर्म सेवा स्पीड रिकॉर्ड्स और यू के की कुछ और संदिग्ध कंपनियों के साथ मिलकर टैक्स चोरी करने में शामिल हैं। इसके बाद साल दो हज़ार पंद्रह में कुछ ऐसा हुआ जो दिलजीत के शुरुआती सक्सेस को झटका दे गया। दरअसल हनी सिंह के साथ गाए अपने गानों के सक्सेस को देखते हुए दिलजीत ने उनके साथ एक और एल्बम बनाया जिसका नाम अर्बन पेंडू रखा गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस एल्बम के एक गाने पंद्रह साल में माइनर लड़कियां टैटू, ड्रग्स और अल्कोहल का सेवन करती दिखाई गईं, जिसकी वजह से इस गाने को लेकर बवाल मच गया।
ਨੀ ਤੂੰ ਖਿੱਚੀ ਜਾਵੇਂ ਪੈਗ ਗੱਟਾ ਗੱਟ ਸੋਹਣੀਏ, ਤੂੰ ਅਜੇ ਪੰਦਰਾਂ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ।
लंबे समय तक लोगों और कई सामाजिक कार्यकर्ताओं ने इनके घर के सामने विरोध प्रदर्शन किया और इनसे माफी मांगने की डिमांड करते रहे। बवाल बढ़ता देख दिलजीत को अपनी फैमिली को अपने घर से कहीं दूर शिफ्ट करना पड़ा। फिर मामले की गंभीरता को समझते हुए दिलजीत ने अर्बन पेंडू एल्बम को रिलीज ना करने का फैसला लिया। दिलजीत ने अपने फेसबुक पर लिखा, किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना मेरा उद्देश्य नहीं था। मैं अपने प्रशंसकों से माफी मांगता हूं जो इस गाने का इंतजार कर रहे थे। इसके बाद दिलजीत तब विवादों में आ गए जब कांग्रेस सांसद रवनीत बिट्टू ने इनके गाने रंगरूट और जैजी बी के पुत जट्ट दा पर आपत्ति जताई। उनका आरोप था कि ये गाने खालिस्तानी एजेंडे को बढ़ावा देने की कोशिश कर रहे हैं, जिसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। साथ ही उन्होंने कांग्रेस के कार्यकर्ताओं से इन दोनों के खिलाफ देशद्रोह की शिकायत करने की भी अपील की। हालांकि इसके जवाब में दिलजीत ने एक वीडियो जारी कर कहा, जिस गाने पर आपत्ति जताई जा रही है वो साल दो हज़ार चौदह की फिल्म पंजाब उन्नीस सौ चौरासी का है। इस फिल्म और उसके गानों को सेंसर बोर्ड ने मंजूरी दी थी। अगर इसमें कोई आपत्तिजनक बात होती तो सेंसर बोर्ड पास क्यों करता? मैं भारत में टैक्स देता हूं और हमेशा भारत के साथ खड़ा हूं। फिर साल दो हज़ार बीस में किसान आंदोलन के दौरान दिलजीत ने सरेआम ट्विटर पर कंगना रनौत से पंगा ले लिया, जो खूब सुर्खियों में रहा। हालांकि ये विवाद कंगना के एक भड़काऊ पोस्ट से शुरू हुआ था। दरअसल किसान आंदोलन के दौरान बठिंडा की एक बुजुर्ग महिला महिंदर कौर भी शामिल हुई। वहीं इस महिला की फोटो शेयर करते हुए कंगना ने इनकी तुलना शाहीन बाग आंदोलन की बिल्किस दादी से कर दी। ये देखकर diljit dosanjh भड़क गए और सरेआम कंगना पर हमला बोल दिया, जिसके बाद कंगना और दिलजीत के बीच ट्वीट युद्ध छिड़ गया। दोनों ने एक दूसरे को तब के ट्विटर और अब के एक्स पर जमकर खरी खोटी सुनाई। तभी कंगना ने दिलजीत को करण जौहर का पालतू कुत्ता भी कह दिया, जिसके बाद दिलजीत ने अपने ताबड़तोड़ जवाब से कंगना की बोलती बंद कर दी। वहीं बाद में फैक्ट चेक करने के दौरान जब कंगना की बात गलत साबित हुई तो उन्होंने अपने ट्वीट डिलीट कर दिए। वहीं ब्रिटिश कोलंबिया न्यूज रिपोर्ट की माने तो दिलजीत को टेलर स्विफ्ट के साथ वैंकूवर के Cactus Club cafe Coal Harbour में काफी क्लोज देखा गया। जैसे ही इनकी नजदीकियों की खबरें फैली तो दिलजीत ने ट्विटर पर इस मामले पर अपना रिएक्शन दिया, लेकिन कुछ देर बाद अपना ट्वीट डिलीट कर दिया, जिसके बाद टेलर स्विफ्ट को डेट करने पर लोग इनसे सवाल करने लगे। दरअसल दिलजीत ने अपने ट्वीट में लिखा, यार प्राइवेसी नाम दी भी कोई चीज हुंदी है। अब ऐसे में दिलजीत और टेलर स्विफ्ट के कोजी होने की खबरें वायरल हो गईं। साथ ही दिलजीत के अपने ट्वीट करने और फिर उसे डिलीट करने पर लोग और भी ज्यादा डाउटफुल हो गए।
हालांकि दिलजीत या टेलर स्विफ्ट ने इस बारे में कुछ नहीं कहा। इसके बाद साल दो हज़ार तेईस में दिलजीत अमेरिका के coachella संगीत समारोह में परफॉर्मेंस के बाद विवादों में आ गए। सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया गया जिसमें दिलजीत भीड़ में तिरंगा लहराती एक महिला के बारे में बोलते नजर आए। दिलजीत ने कॉन्सर्ट के दौरान कहा, ऐ मेरे पंजाबी भाई भवन लई, मेरे देश दा झंडा लाई के खादी आगुड़ी, ऐ मेरे देश लई नेगेटिविटी टन बचाओ, म्यूजिक सारियां दा सांझा। वहीं परफॉर्मेंस के बाद दिलजीत के इस वीडियो को लेकर एक न्यूज पोस्ट में लिखा गया, जब कोई अमेरिका में एक संगीत कार्यक्रम के दौरान भारतीय तिरंगा लहराता है तो diljit dosanjh आपत्ति जताते हैं। उन्हें कौन सा पासपोर्ट मिला है खालिस्तान का? शर्म आनी चाहिए उन भारतीयों को जो ऐसे दो कौड़ी के कलाकारों को सुनते हैं। वहीं इसका जवाब देते हुए दिलजीत ने अपने ट्वीट में लिखा, मैंने कहा यह मेरे देश का झंडा है, यह मेरे देश के लिए है, यह प्रदर्शन मेरे देश के लिए है। अगर आप पंजाबी नहीं समझते हैं तो कृपया गूगल करें, क्योंकि coachella एक बड़ा संगीत समारोह है जिसमें दुनिया भर के लोग शामिल होते हैं, इसलिए संगीत सबके लिए है। सही शब्दों को कैसे घुमाना है ये आप लोगों से सीखना चाहिए, इसे भी गूगल करें। खैर, भारतीय मीडिया में आई खबरों के मुताबिक दिलजीत शादीशुदा हैं और इनका एक बच्चा भी है। हालांकि कहा जाता है कि ये अपनी शादीशुदा जिंदगी पर बात करना पसंद नहीं करते। वहीं कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पति पत्नी के बीच की स्थितियां अब ठीक नहीं हैं और दोनों के बीच कुछ समय से बातचीत भी बंद है। दिलजीत की पत्नी का नाम संदीप कौर बताया गया, जो बेटे के साथ अमेरिका में रहती हैं, लेकिन प्राइवेसी का आलम यह है कि संदीप कौर की कोई फोटो तक मौजूद नहीं है। वहीं टाइम्स now की एक रिपोर्ट के मुताबिक दिलजीत की शादी पहले ही टूट चुकी है और ये छह साल पहले अपनी पत्नी से अलग भी हो चुके हैं। सूत्रों के मुताबिक इनकी शादी साल दो हज़ार सत्रह में ही टूट गई थी। फिर बेटे की खातिर दिलजीत और संदीप ने इस शादी को चलाने की कोशिश भी की, लेकिन तमाम प्रयासों के बावजूद कड़वाहटें कम नहीं हो सकीं और साल दो हज़ार उन्नीस में दोनों ने अपने रास्ते अलग कर लिए, जिसके बाद बेटे की कस्टडी दिलजीत की वाइफ संदीप को मिल गई। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि दिलजीत अब किसी और के प्यार में है। हालांकि इस रिपोर्ट में कितनी सच्चाई है इसकी पुष्टि हम नहीं करते, क्योंकि इस पूरे मामले पर दिलजीत की तरफ से कोई रिएक्शन सामने नहीं आया है। दिलजीत को उनके फैंस अर्बन पेंडू और पंजाबी सिनेमा का शाहरुख खान कहते हैं। अर्बन मतलब शहरी और पेंडू का अर्थ पिंड यानी कि गांव, यानी फैन इन्हें शहरी और देहाती का मिश्रण मानते हैं। दिलजीत मैडम तुसाद में वैक्स स्टैच्यू से सम्मानित होने वाले पहले पगड़ीधारी सिख हैं। ये सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहते हैं और अपनी फनी हरकतों से ये अक्सर अपने फैंस का मनोरंजन करते नजर आते हैं। एक गरीब परिवार से होने की वजह से दिलजीत को बेहद कम उम्र से स्ट्रगल करना पड़ा। अपने करियर के दौरान इन्होंने कई उतार चढ़ाव भी देखे और आरोपों का डट कर सामना किया, लेकिन दिलजीत ने कभी हार नहीं मानी और हमेशा आगे बढ़ते रहे। Bebak Bollywood की टीम की तरफ से diljit dosanjh को इनके सभी अपकमिंग प्रोजेक्ट्स और खुशहाल जीवन के लिए ढेरों शुभकामनाएं।
ਪੈਸੇ ਪੂਸੇ ਬਾਰੇ ਬਿੱਲੋ ਸੋਚੇ ਦੁਨੀਆ, ਜੱਟ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਬਸ ਛਾਉਣ ਵਾਸਤੇ।
तो दोस्तों, आपको दिलजीत का कौन सा गाना सबसे ज्यादा पसंद है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बॉलीवुड की किसी बेबाक स्टोरी के साथ अगले वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार।